धाना बद्दी के तहट अमरावती में 16 नवंबर की रात को एक दुकान के ताले तोट के करीब 6.30 लाख रुपे की सिगरेट के बंडल चोरी करने के मामले को पुलिस ने करीब 3 दिन में सुलचा लिया है इस मामले में 3 अरोपे को गिरिफतार कर लिया गया है पुलिस चोरी किये गया सामान के बारे में अरोपे से पुछताच कर रही है गौर है कि यह मामला रमन जिंदल पुत्र रविंदर कुमार जिंदल निवासी पिंजोर तहसिल कालका की शिकायत पर दर्स हुआ था मामले दर्स होने के बाद पुलिस मामले को सुलचाने में जोट गई एसच्यो बद्दी मस्त राम की देखरेक में HC कुलडीप, HC दर्शन वे कॉंस्टेवल विरिंदर की टीम ने इस मामले को फोन लोकेशन और आसपास के लोगों से पूछताच कर सुलचा लिया है मारमी जिला विलासपुर को गिरफतार कर लिया है साथ ही चोरी के सामान को खरीदने वाले दुकानदार बहूराम निवासी चमबा जो की वद्दी में सब्रास में अपनी दुकान चलाता है तथा चोरी के सामान के बार में पूछताच की जा रही है उन्होंने बताया कि गिरफतार अरोपियों को अदालत में पेश किया जाएगा उन्हें बताया कि दो अरोपियों को हमीरपुर वो दो अरोपियों को बद्दी से गिरफतार किया गया है तो वहां से चड़ाग के लेगा है, तो हमने सीटीव फोटेज देगे, कुछ एक चेर है सामने आए, तो उसके भीना पर और लोगों से पूर्शतार की भीना पर हम एक टीम त्यार करी जिसमें हैड कॉंस्टेब कुलदीप, हैड कॉंस्टेब दर्शनों, कॉंस्टेब विरे डिम है, दूसरे काना नरेश कुमार है, वह भी सरकागा नाए है, तीसरा आदमी में कित्सतार हुआ मुकेश कुमार है। जिकमार की विलासपूर करेंने वाला है। अ monsieur माल रिकवर हुआ है इनसे पूस्ता जारी है इनने किसको माल दिया है किसको नहीं दिया है उसके वगार पूस्ता जारी है